गाइस, मैं अनुसुईया स्वागत करती हूँ आपका स्मार्ट प्रिपरेशन में। और आज का टॉपिक है महत्वपूर्ण शहर और उनके उपनाम। ठीक है, उपनाम से रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं और एक शहर के एक से अधिक भी उपनाम होते हैं तो सारे के पता होना चाहिए ताकि कोई भी पूछे तो आप उसे रिकॉल कर सकें। ओके, और ये सभी एग्जाम में पूछे जाते हैं, चाहे वो SSC हो, RAILWAY हो, UPSSSC हो या फिर UP POLICE या फिर कोई भी स्टेट गवर्नमेंट का एग्ज़ाम हो। ओके, अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो कॉर्नर में एक रेड कलर का सब्सक्राइब बटन है, उसे दबा लीजिए। देन एक बेल आइकन आएगा, उसे दबा लीजिए। तब आपको कोई भी वीडियो इस चैनल पर अपलोड होगा वो आपके मोबाइल पर मैसेज चला जाएगा। ओके, तो चलते हैं आज का टॉपिक के बारे में पढ़ते हैं, देखते हैं। पहला है शहर बेंगलुरु। ठीक है, ये जो बेंगलुरु है इसे किस किस नामों से जाना जाता है ये भी पूछे जा सकते हैं। तो ये है पहला, तो ये भारत के सिलिकॉन वैली, बेंगलुरु को भारत का सिलिकॉन वैली के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट है अंतरिक्ष सिटी, अंतरिक्ष सिटी के नाम से भी जाना जाता है। भारत की विज्ञान शहर, ठीक है, विज्ञान शहर का भी नाम किससे जाना जाता है। और भारत, भारत का गार्डन सिटी, ये चार नामों से बेंगलुरु को जाना जाता है। ठीक है, तो याद रखिएगा बेंगलुरु को चार नामों से जाना जाता है। नेक्स्ट चलते हैं चेन्नई की बात करते हैं। चेन्नई जो तमिलनाडु में है, ठीक है, इसे किन किन नामों से जाना जाता है। ठीक है, एशिया के डेट्रॉयट नाम से जाना जाता है, भारत की ऑटोमोबाइल कैपिटल के नाम से भी जाना जाता है। फिर दक्षिण भारत का गेट, ठीक है, इस नाम से भी जाना जाता है, दक्षिण भारत का गेट के नाम से भी चेन्नई को जाना जाता है। नेक्स्ट है भारत की स्वस्थ पूंजी के नाम से भी जाना जाता है। ठीक है, और नेक्स्ट है इलेक्ट्रॉनिक विनिर्माण का हब भी माना जाता है। ठीक है, और नेक्स्ट है बैंकिंग राजधानी के नाम से भी जाना जाता है, भारत की बैंकिंग राजधानी के नाम से भी चेन्नई को जाना जाता है। ये छः तरह के नाम से चेन्नई को जाना जाता है, उपनाम है इसके। नेक्स्ट चलते हैं कोयम्बटूर की बात करते हैं। कोयम्बटूर भी तमिलनाडु में है। ये भारत का मैनचेस्टर के नाम से जाना जाता है। ओके, भारत का मैनचेस्टर कहाँ है? कोयम्बटूर को कहा जाता है, जो तमिलनाडु में है। डिब्रूगढ़ ये असम में है। ओके, असम में डिब्रूगढ़ भारत में सबसे ज़्यादा चाय उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है, इसलिए भारत का चाय का शहर कहा जाता है डिब्रूगढ़ असम को। नेक्स्ट है हैदराबाद, जो तेलंगाना की राजधानी है, इसे जाना जाता है मोतियों का शहर के नाम से जाना जाता है। जयपुर ये तो बहुत ही फेमस है, इसे कहा जाता है गुलाबी शहर। नेक्स्ट है जमशेदपुर, जो झारखंड में है, इसे स्टील सिटी ऑफ इंडिया कहा जाता है, यहाँ स्टील का फैक्ट्रियाँ उत्पादन ज़्यादा होता है इसलिए। नेक्स्ट कोलकाता, जो पश्चिम बंगाल की राजधानी है, हर्ष और उल्लास का शहर माना माना जाता है, इसका कहा जाता है, इसका उपनाम है कोलकाता का। नेक्स्ट कोल्हापुर, जो कि महाराष्ट्र में है, ये पहलवानों के शहर के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट है कोल्लम, जो कि केरल में है, ये विश्व की काजू की राजधानी के नाम से जाना जाता है, विश्व में काजू की राजधानी के नाम से जाना जाता है कोल्लम को। नेक्स्ट कोची, जो केरल में है, इसे अरब सागर की रानी के नाम से जाना जाता है। ये तो कई बार पूछा जा चुका है, कई बार, बहुत बार ये बहुत सारे एग्जाम में पूछा जा चुका है। नेक्स्ट है कुरनूल, जो कि आंध्र प्रदेश में है, ये रॉयल सीम के गेटवे के नाम से जाना जाता है कुरनूल को।
नेक्स्ट देखते हैं लखनऊ। लखनऊ की बात करें तो नवाबों का शहर माना जाता है लखनऊ को। मदुरई जो तमिलनाडु में है, मदुरई को तीन नाम से जाना जाता है, कौन कौन से? त्योहारों का शहर, मंदिरों का शहर एंड पूर्व का एथेंस। ये तीन नाम से तमिलनाडु को तमिलनाडु में मदुरई स्थित को स्थित है, उससे जाना जाता है। ये जो मंदिरों का शहर है इसमें दो, एक तो मदुरई को भी कहा जाता है और दूसरा वाराणसी, ठीक है, वाराणसी को भी मंदिरों का शहर के नाम से जाना जाता है, ये भी याद रखिएगा। नेक्स्ट है मैंगलोर जो कर्नाटक में है, ठीक है। मैंगलोर और बेंगलोर में कंफ्यूज मत होइएगा, जो दोनों ही वेस्टर्न घाट में स्थित है। अगर ये वेस्टर्न घाट है तो एक साइड आपका बैंग मैंगलोर है तो दूसरी साइड बेंगलोर है, ठीक है। तो ये दोनों ही अलग अलग है, मैंगलोर और बेंगलोर में कंफ्यूज मत होइएगा। नेक्स्ट इसके देख लेते हैं कौन कौन से नाम से जाना जाता है। एक तो बैंकिंग का पालना कहा जाता है, भारतीय बैंकिंग का पालना कहा जाता है। कर्नाटक का गेटवे भी कहा जाता है, पूर्व का रोम कहा जाता है, दक्षिण भारत का पेट्रोकेमिकल राजधानी के नाम से भी जाना जाता है, भारत की आइसक्रीम की राजधानी के नाम से भी जाना जाता है और वेस्ट कोस्ट की गहने के नाम से जाना जाता है। और नेक्स्ट है व्यंजनों का शहर भी के नाम से भी जाना जाता है मंगलौर को। तो ये याद रखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट है मंगलौर के लिए। नेक्स्ट चलते हैं मुंबई की बात करते हैं। मुंबई को भी कई नामों से जाना जाता है, जैसे सात महा सात द्वीपों का शहर, छोटे छोटे आइलैंड से बना है मुंबई, तो इसलिए बोला जाता है इसको सात द्वीपों का शहर। नेक्स्ट है गेटवे ऑफ इंडिया के नाम से भी जाना जाता है क्योंकि मुंबई में गेटवे ऑफ इंडिया स्थित है। नेक्स्ट है भारत की हॉलीवुड के नाम से जाना जाता है और अधिकतम शहर के नाम से भी जाना जाता है महाराष्ट्र, मुंबई मुंबई को, जो महाराष्ट्र में स्थित है। महाराष्ट्र की राजधानी मुंबई है। चलिए उत्तराखंड की बात करते हैं। उत्तराखंड में मसूरी, ठीक है, मसूरी को कहा जाता है पहाड़ियों की रानी के नाम से जाना जाता है। मुजफ्फरपुर जो कि बिहार में है, ये लीची की भूमि के नाम से जाना जाता है। मुजफ्फरपुर जो कि बिहार में, इसे लीची की भूमि के नाम से जाना जाता है। यूपी में एक मुजफ्फरनगर है जिसका नाम बदलकर अब होने वाला है लक्ष्मी नगर, ठीक है, इससे कंफ्यूज मत होइएगा, लक्ष्मी मुजफ्फरनगर दूसरा है और मुजफ्फरपुर दूसरा है। मुजफ्फरपुर आपके बिहार में है और मुजफ्फरनगर यूपी में है। नेक्स्ट है नागपुर जो कि महाराष्ट्र में स्थित है, इसे जाना जाता है ऑरेंज सिटी या फिर बाघों का शहर। महाराष्ट्र में है क्या? नागपुर को जाना जाता है ऑरेंज सिटी या फिर बाघों का शहर। नेक्स्ट है अकोला जो कि महाराष्ट्र में है, इसे कॉटन सिटी के नाम से जाना जाता है अकोला को। पटियाला जो कि पंजाब में है, इसे शाही शहर के नाम से जाना जाता है, ठीक है, शाही शहर। नेक्स्ट चलते हैं पानीपत जो कि हरियाणा में है, बुनकरों का शहर नाम से जाना जाता है, कई बार पूछा गया ये चीज, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट। पुदुचेरी या पौंडीचेरी, ये पूर्व की पेरिस के नाम से जाना जाता है पुदुचेरी को। पुराना नाम पांडिचेरी और पुदुचेरी नया नाम है। नेक्स्ट है पुणे जो कि महाराष्ट्र में है, पूर्व का ऑक्सफोर्ड या फिर दक्कन की रानी, ये कई बार पूछा गया है ये भी।
दक्कन की रानी कई बार पूछा गया किसे कहा जाता है? पुणे को। सिलीगुड़ी, सिलीगुड़ी पश्चिम बंगाल में स्थित है, इसे द्वार का गेट कहा जाता है, द्वार का गेट सिलीगुड़ी कहा जाता है। सूरत, सूरत जो कि गुजरात में स्थित है, इसे हीरो का शहर कहा जाता है। यहाँ हीरे का उत्पादन ज़्यादा होता है इसलिए इसे हीरो का शहर कहा जाता है। तेजपुर जो कि असम में है, रक्त का शहर कहा जाता है, इस नाम से ये प्रसिद्ध है। नेक्स्ट है तमिलनाडु में स्थित है तिरुने तिरुनेलवेली, ठीक है, इसे किस किस नाम से जाना जाता है? दक्षिण भारत का ऑक्सफोर्ड, ठीक है, भारत का हलवा का शहर या और धान के खेतों का शहर, इस तीन नाम से जाना जाता है। याद रखिएगा, पूर्व का ऑक्सफोर्ड की बात करें तो पुणे को, और दक्षिण की ऑक्सफोर्ड की बात करें तो तिरुनेलवेली को, जो कि तमिलनाडु में है। नेक्स्ट है भागलपुर, ठीक है, जो कि बिहार में इसे सिल्क सिटी नाम से भी जाना जाता है भागलपुर को। नेक्स्ट है थुथुकुड़ी, ये तमिलनाडु में है, इसे मोतियों का शहर कहा जाता है थुथुकुड़ी को। नेक्स्ट है उदयपुर जो कि राजस्थान में है, इसे वाइट सिटी, झीलों का शहर और पूर्व की वेनिस नाम से भी जाना जाता है उदयपुर को। त्रिवेंद्रम जो कि केरल में है, इसे सदाबहार शहर के नाम से जाना जाता है। और ये है लास्ट वडोदरा जो कि गुजरात में है, इसे इन नामों से जाना जाता है। कौन कौन से? बंदरगाह का शहर, गुजरात की सांस्कृतिक राजधानी या सांस्कृतिक नगरी, या भारत के विद्युत उपकरण विनिर्माण केंद्र, या फिर पेंशनर सिटी, ठीक है, इतने नामों से जाना जाता है गुजरात के वडोदरा को। तो ये सभी जो थे मोस्ट इम्पॉर्टेंट इम्पोर्टेंट टॉपिक है, सभी के लिए इंपॉर्टेंट है, तो ये पूरा देखिए और इसे लर्न करने का कोशिश करिए। ओके, तो अगर आपको अच्छा लगा तो लाइक करिए, कमेंट करिए, शेयर करिए, और पहली बार आया तो सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्राइब सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन जरूर दबाइएगा ताकि आपको आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। Okay friend, thank you, bye bye, take care.